हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आती होंगी। पसंद आती तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो चीज़ मैं बताने वाला हूँ, आज की जो बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ और उससे रिलेटेड कुछ और भी चीज़ हैं जो मैं आपको बताऊँगा जिससे आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं या फिर अपने आप को सेव कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को दबा लेना है। ओके दोस्तों, ताकि आपको फर्दर नोटिफिकेशन मिल जाए करे हमारी अपकमिंग वीडियोस की। और वीडियो को लाइक करके कमेंट ज़रूर कीजिएगा और बताइएगा कैसी लगी वीडियो। चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों आपको ये पता है कि आप चारों तरफ से google की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से आप चारों तरफ से घिरे हुए हैं। आपकी हर चीज़ की इंफॉर्मेशन google के पास है। समहाउ दोस्तों आपको पता भी नहीं होगा, लेकिन बहुत सारी इन्फॉर्मेशन google के पास ऑलरेडी है। जैसे कि दोस्तों आप क्या चीज़ परचेज़ करते हैं, इस चीज़ से रिलेटेड क्या चीज़ आप सर्च करते हैं, इस चीज़ से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आप कहाँ सर्च करते हैं, google पे। और आपने कभी ये चीज़ नोटिस की होगी दोस्तों, जो चीज़ आप सर्च करते हैं थोड़ी देर बाद ही उस चीज़ से रिलेटेड एड्स आपको शो होने लगते हैं। ओके दोस्तों, ये चीज़ आपका फेसबुक भी आपकी इन्फॉर्मेशन सारी की सारी अपने पास रखता है, google भी आपके पास रखता है। आप जो चीज़, जैसे कि दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, चलिए एक काम करते हैं, मैं क्रोम पे जाता हूँ दोस्तों। ओके दोस्तों, क्रोम पे जाने के बाद मैं कोई चीज़ सर्च करता हूँ, कोई भी प्रोडक्ट मैं, जैसे कि कुछ भी प्रोडक्ट, जैसे चलिए मैं फ़्लाइट सर्च करता हूँ, मैं मुझे सर्च करना है Delhi to Bombay flight. Okay दोस्तों, या फिर मैं दिल्ली टू पटाया फ़्लाइट के बारे में सर्च करता हूँ। ओके दोस्तों, अब जैसे ही मैं सर्च करूँगा ये सारी चीज़ google पे गई है। अब इन्होंने मेरी इन्फॉर्मेशन सारी ले ली है। इन्फॉर्मेशन कहने का मतलब है, अब दोस्तों थोड़े टाइम बाद ही क्या होगा, ये मेरी जो आईपी है वो हो चुकी है ट्रैक, और इनको पता चल चुका है कि ये बंदा फ़्लाइट्स के लिए सर्च कर रहा है दिल्ली टू पटाया। अब दोस्तों बहुत सारी जगहें ऐसी होती हैं, बहुत सारी कंपनी ऐसी होती हैं, जैसे कि फ़्लाइट से रिलेटेड कंपनी है, उनको अगर अपना आ, सामान बिकवाना है यानी फ़्लाइट्स बिकवानी है तो वो अपना ऐड google को चलाने के लिए बोलेंगी। ओके दोस्तों, और google को अगर जो ऐड उनका चलाना होगा और वो जैसे कि फ़्लाइट से रिलेटेड ऐड ऐड है तो वो ऐड मुझे शो होने लग जाएगा। ये क्यों होता है दोस्तों? क्योंकि दोस्तों आपने क्रोम में अपनी एक ऐसी सेटिंग दी हुई है जिससे आपकी सारी चीज़ें ट्रैक होती हैं। ओके दोस्तों, क्या उन चीज़ों को ट्रैक होने से रोका जा सकता है? बिल्कुल रोका जा सकता है। अगर दोस्तों जैसे कि आप क्रोम पे ये चीज़ सर्च कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इस तरीके से सेटिंग में आ जाना है। ओके दोस्तों, सेटिंग में आने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ प्राइवेसी में आ जाना है और यहाँ पे एक ऑप्शन रहेगा डू नॉट ट्रैक का, जो मैंने ऑफ कर रखा है। ओके दोस्तों, इनेबलिंग, जैसा कि यहाँ पे लिखा है enabling do not track mean that a request will include with your browsing traffic. जो भी ट्रैफिक होगा, ब्राउजिंग ट्रैफिक होगा, उसको ये ट्रैक करेंगे। ओके दोस्तों, any effect depend on whether a website respond to the request and how the request is interpreted. Okay दोस्तों, for example some website may respond to this request by showing you ads, जैसा कि मैंने बोला था, that are not based on other website that you have visited. Many website will still collect and use your browsing data. हर डेटा को कलेक्ट करेगा और सारी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट कर लेगा। ओके दोस्तों, तो ये क्या होता है दोस्तों, एक तरीके से देखा जाए तो ये आपकी प्राइवेसी चीज़ों को ये एक तरीके से, अगर दोस्तों आप कोई भी चीज़ चला रहे हैं, आपने कोई भी ऐसी चीज़ सर्च करी है जो आप नहीं चाहते कि आपके फ्रेंड्स को पता चले, आपने कोई चीज़ परचेज़ की है ऐसी और समहाउ दोस्तों आपने वो अकेले में सर्च की है वो चीज़, ओके देन दोस्तों क्या होता है, वो चीज़ आपने सर्च करके हटा दी। अब आप जनरली youtube चला रहे हो या फिर कुछ भी चला रहे हो, वहाँ पे ऐड तो आते हैं, तब आपका फ्रेंड आपके साथ है तो वो उससे रिलेटेड एड्स आपको शो होने लग जाएंगे। तो किसी को भी जनरली पता चल ही जाएगा कि ये बंदा इस चीज़ से रिलेटेड चीज़ें सर्च कर रहा है, तभी ये ऐड इसकी एप्लीकेशन में आ रहा है। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से आप इस चीज़ को ऑफ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन है। अगर ये वीडियो आपको ज़रूर ज़रा से ही पसंद आई हो, किस तरीके से इसे बंद कर सकते हैं, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing टिप्स, ट्रिक्स और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।